मुझाज़ दोस्तु आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल अगज़ा बनारस पे तो दोस्तों आज की सूडियो में हम दिखाने वाले हैं मागंगा का जो बढ़ा हुआ जलस्तर है वो कितनी तेजी के साथ बढ़ रहा है और बारांसी की जितने घाट है 84 वो सभी डूब चुके हैं और यह सामने आप देख सकते हैं गंगा द्वार का नजारा जो की आध्य से अधिक डूब चुका है आपको दिखा रहे हैं यह हैं गंगा द्वार के ठीक सामने का नजारा और दो ही फ्लोर बचे हुए हैं मागंगा की बढ़ोतरी में और जिस गती से मागंगा बढ़ रही है उसको देख सकते हैं तो दूस्तों इस समय आपको गंगा की घाटों पे सिर्फ और सिर्फ मागंगा का बढ़ा हुआ जलस्तर ही दिखाई देने वाला है और यदि आप बनारस घुमने की सोच रहे हैं तो ये समय अभी सही नहीं है देखिए अब हम आपको रैंप का सामने का हिसा दिखा रहे हैं और देखिए आधा से ज्यादा वो डूब चुका है और यह हमको ललीता घाट के नजारे दिखा रहे हैं जो कि इस समय सारे घाट जो है जलमग्न हो चुके हैं और इधर आप देख सकते हैं यह इटैलियन लाइट्स के बीचो बीच जो मागंगर की धारा है वो तेजी के साथ चीडते हुई समय आगे की ओर बढ़ रहे हैं तो दोस्तों आज हम आपको दिखा रहे हैं यह मनिकनिका घाट का हिस्सा है और आप देख सकते हैं कि यह जो रैंप है यह मनिकनिका घाट की तरफ है और पीछे का हिस्सा हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए सीनिया और इस समय जो फ्लोर है वो एकदम से डूब चुके हैं और आपको बता देखिए कि यदि पिछली वीडियो आपने हमारी देखी होगी तो आपको यहां पे फ्लोर है सीनिया है और वो जो आप रेलिंग देख रहे हैं जहां पे जलासेन पत लिखा हुआ है वहां पे पूरी तरीके से सिनिया बनी हुई है और जो चली जाएंगे रैंप के सहारे आपको उस कोने पे और जहां पे आपको उसके बगल और उसके बगल से आप चले जाएंगे गंगाद्वार की तरफ लेकिन अब के हालात कुछ इस तरीके से हैं कि पूरी तरीके से ह पानी भरा हुआ है और आप यह नजारा देख सकते हैं यह देखिए हनुमान जी हम बजंग बली हमने आपको कई सारी वीडियो में दिखाया होगा और आप यह देखिए कि यहां पर प्राइबेट गार्ड साब लोग की तैनाती की गई है जो कि अपने ड्योटी पूरी मुस् किस कंपनी से हैं आप लोग अच्छा अच्छा ट्रस्ट से हैं चलिए बहुत बढ़िया ड्योटी आप कर रहे हैं आईए वीडियो में आपको लेके आगे बढ़ते हैं और दोस्तों दिखिए हम आपको दिखा रहे हैं गंगा द्वार के ठीक सामने का जो नजारा है और मा गंगा दिखे कितना नजदिक आ चुके हैं गंगा द्वार के सामने और अब ऐसा लग रहा है कि बाबा विश्वनात का जलाभिशे करने के लिए मा गंगा तेजी से आगे बढ़ रहे हैं मा गंगा अपने एकदम विक्राल रूप में नजर आ रही हैं और जलस्तर दिनों बृध्धिं की ओर अब देखिए और दोस्तों ये देखिए हम आपको मणिकणी का घाट का हिस्सा दिखा रहे हैं जो की पूरी तरीके से डुब चुका है और जो शवदाह हैं जो अंतिम संस्कार लोगों के है वह अब मणिकणी का घाट के छत पे हो रहे हैं तो दोस्तो इस समय मौजूद है हम कारिडोट के अंदर और चलेंगे स्विणियों के माध्यम से कराएंगे आपको काशी विश्वनात जी के दर्शन भी तो बने रहीगा वीडियो में और देखी यहां पर गंगा द्वार से इंट्री करते हैं आपको दिख जाएगा कार्ति क संकुल और इधर देखे तो आई यह बढ़ते हैं वीडियो में और दोस्तो इस समय मौजूद है हम काशी विश्वनात के द्वार के ठीक सामने और आपको यहां से भगवान का शिखर भी दिखाई देगा तो देखिए दोस्तो हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं बाबा क का शिखर और कमेंट बॉक्स में आप हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा हम करा रहे हैं आपको घर वैठे काशी विश्वनात जी के दर्शन तो दोस्तो इस समय आपको हम दिखा रहे हैं नेपाली टेंपल के ऊपर से आपको यहां पे जो मागंगा का वेग है देखे कि हंधी से बहर आहे हैं और आप यह देख सकते हैं यहीं हम आपको फीपल का अब्रिक्ष दिखा रहे थे और दिखे कि आप जहां जहां देखेंगे वहां वहां इस समय मागंगा का बढ़ा हुआ जलस्तर ही आपको दिखाए देगा और यह जो सामने हम आपको दिखा रहे ह यह पूरा रास्ता है जो कि अन्य घाटों से एक दूसरे को जोड़ता है बनारस के लेकिन अब पूरा जो है वो जलमग्न हो चुका है और देखिए मंदिर के सीणियों को पे चड़ते हुए मागंगा जो है अब मंदिर के ऊपर जो है प्रवेश कर रही है आप देख सकते हैं और देखिए कि इस समय मागंगा का जो जलस्तर है वो बीते एक-दो दिनों से काफी तेजी से बढ़ रहा है और देखिए और देखिए इस समय आपको मंदिर से दिखा रहा है ये पांचो इटालियन लाइट्स और मनिकडिका घाट और गंगा द्वार का हिस्ता में आपको दिखा रहा है देखिए आभी कुछ दिन पहले हम वहां तक जाके वीडियो बनाते थे लेकिन जो जलस्तर बढ़ा है उसकी वज़ा से आप देख सकते हैं कि ये क्या हाला थे और मागंगा पूरे वेक से बढ़ रही है और आप यहां पे आप देख सकते हैं बेहती खतरनाक महौल इस समय है और रह रह के लहरे जब उठ रही है तो बहुत ही ज्यादा वेक से उठ रही है और ये मीर घाट है और ये मीर घाट का इलाका हम आपको दिखा रहे हैं जो की सीणियों तक मागंगा चली आई है देखिए वहां जाने का मतलब यह है कि वो खत्रे से खाली नहीं है और देखिए आपे पेरिक रोडिंग भी की गई है लगाया गया है तो दोस्तों देख सकते हैं आप ये कि जो ये घाट की सीणिया है वो पूरी तरीके से डूप चुक है और यहां पर लोगों का कहना है कि जो जलस्तर है वो काफी तेजी से बढ़ रहा है और एक दो दिन में जो मागंगा है सीणियों को पार करते हुए इन सीणियों को पार करते हुए अब चल देंगी धाट की तरफ अब देखिए अब पिंड़दान किया जा रहा है और लोग नहा रहे हैं और नावे खड़ी है नाव का संचालन बंध है इस समय तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने दिखाया मागंगा का बढ़ा हुआ जलस्तर और इसी के साथ कराए आपको काशी विश्वनात के दर्शन भी तो वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक कीजिएगा चैनल पिनना है या पहली बार है तो सब्सक्राइब ही विक कीज से दिले कीजिए कर चैनल सेग्सेमे में